यह जो लिंचिंग की बाते थी तो मेरे मन में हमेशा आता था कि यह कहां से वो राक्षस पैदा हो जाता है कि आप किसी को मार डालते हो तो मैं गुजरात में करीब 3-3 मेने रफिक कुरेशी नाम से रह रहा था और पहले अंदाबाद में जो कैटल ट्रेडिंग करते थे जो बूचर्स थे उनके साथ दोस्ती की फिर उन्होंने ही मुझे यह नाम दिया रफिक कुरेशी और उनके साथ फिर मैं राजस्तान से आए भेंस पाड़े पर्चेस करके गुजरात के अलग-अलग स्लोटर हो से इसमें बेचने क्या तो यह मैं करता था और यह करीब 3-3 महिने चल रहा था मैं खुद 32 ट्रकों में बैठके अलग-अलग दिनों पर मैंने ट्रैवल किया और बीच रास्ते में किस तरह से बजरं रुपए देने पड़ते हैं और वो पालनपूर में चौधरी नाम के है बजरंग दल के वो यह पूरा नेटवर्क चलाते हैं मैं 30-32 ट्रक लाया था और उस दौरान में एक बार उनके पास भी गया उनको मिलने के लिए कि मुझे धंदा बढ़ाने का है आप थोड़ा सा पैसा कम करो और मैं बाकाइदा स्कल कैप पहन के और पठानी ड्रेसेस वगरा वो पहन के ही मैं घूमता था रहता था तो मैं उनके पास चला गया कि आप थोड़ा सा आपका फीज कम करो मेरों को धंदा बढ़ाने का है तो बले कितना करेगा तो मैं बोला मैं रोज 40 ट्रक लेके आऊंगा और मुझे बंबई तक लेके जाना है तो उन्होंने मुझे बोला कि नहीं नहीं मेरी जिम्मेदारी ग तो आपको करना पड़ेगा तो फिर मैंने उनको पूछा कि और उनका एक रूल है कि चमड़ा उनको देना पड़ता है मतलब जानवर काटने के बाद मुफ्त में चमड़ा उनको देना है और वो एक्सपोर्ट करते हैं तो मैं उनको पूछा कि आपके धरम में तो यह इसे दीवार पे लक्षमी की मुर्ती थी, तो उसने बुचा, यह पता है क्या है, कोई भगवा ने, तो उसने कहा के, मैं इस की पूजा करूं यह चमडे की पूजा करूं, तो मैं बुचा, फिर हम भी तो वही चाहते हैं, हमको दो पैसा मिल जाएगा, अगर आपने हमको थोड़ा पैसा दिया तो हमको भी दो पैसा मिल जाएगा उसने कहा कि तुमारा पेड भरने के लिए जितना काफी है उतना मिल रहा है ना उससे जादा जो है वो हमारा है फिर काफी बाते उसने उस वक्त बताई कि करीब रोज देड़ करोड रुपया पालनपूर के वो जो अमिरगड का चेक पोस्ट है वहाँ पर एक दिन में रोज देड़ करोड रुपया इकटा होता है इद के बाद आना तब बात करेंगे शायद कुछ थोड़ा बहुत कम करेंगे तो इद के बाद आना उसने ये भी कहा कि बीच बीच में हमको लोगों को मारते रहना पड़ता है क्योंकि जब किसी को मारते है तब 10, 15, 20,000 लोग लर जाते है और वो डर बर करार रखना है तो बीच बीच में मारते रहना पड़ता है तो तू अचानक अलग नंबर के ट्रक में से ट्रैवल मत कर कई फस जाएगा एक अद दिन तो बीच में बहुता है हम सोचते है कि गव रक्षा वगरा ये धरम की बाते वो करते है लेकिन वो बिजनेस मोडल है और उस बिजनेस मोडल की इन्वेस्टमेंट डर है और डर ये investment basically fascism की investment है वो चाहे आप किसी भी फिल्ड में देखो जो demonetization के बाद उन्होंने किया था कि financial level पर हर आदमी को घुटनों के बल लाके रख दिया था और जब आर्थिक आधार पर कोई भी इंसान घुटनों के बल टिक जाता है तो वो किसी भी फासिवादी हुकम को माननी के लिए तयार हो जाता है और वो ही हमने देखा कि उसके बाद क्या क्या होगा कुछ नहीं और एक urban middle class में एक inferiority complex होता है urban middle class को हमेशा इसे रखता है कि हम देश के लिए कुछ नहीं कर रहे हम देश के लिए कुछ नहीं कर रहे तो उनमें ये वहम पैदा कर दिया कि आप line में खड़ा रहे के देश के लिए बहुत कुछ contribute कर रहे हो और वो खड़े हो गए और वो मतलब खड़े रहने की वजह है कि वो जब हम जैसे लोग criticize करने लगे तो वो हमको गालिया देने लगे ये कहे कर के border पे देखो जवान केसे मर रहे है हम चार गंटे लाइन में खड़े नहीं रह सकते क्या और ये basically इस लिए होता है क्योंकि उन्होंने उनका जो inferiority complex है उसको treat करने की कोशिश की उसको address करने की कोशिश की और इसलिए ये पुरा बेवकूफ urban middle class उनके पीछे दोड रहा था लेकिन ये ये जाकर कभी कोई देखता नहीं है कि वाकई में ये क्या हो रहा है ये किस तरह से हो रहा है